कि नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल एक्जाम फाइटर्स में और दोस्तों आज हम पंचाय सचु के जो एक्सपेक्टेड रिजल्ट की डेट है और भी बहुत सारी चीजों पर बात करने वाले थे और वो वीडियो लेके मैं हाजिर हुआ और कमेंट पर कमेंट किये जा रहा है किसर रिजल्ट कब आएगा वागरा वागरा यह सब तो इस पर पूरी डिटेल बताई गई है मैं कल ही बताने वाला था लेकिन कल कुछ ब्यस्ता की वजह से नहीं बता पाया उसके लिए छमा चाहता हूं पर जो है आज डिटेल में कल तक की जो अपडेट थी वो बता दूँगा और बताने वाला हूं इस वीडियो में आप वीडियो को बने रहे हैं पूरा वीडियो वश्य देखें तो सबसे पहले देखें दोस्तों जो लोग बता रहे थे कि पंचाय सज्यू का रिजल्ट कब आने वाला है तो उनको बता जादा बहुत जादा मतलब रिजल्ट को लेके एगर ना रहें रिजल्ट जो है बीस पच्छिस के बाद ही आएगा उसके पहरे नहीं आएगा इस मंत के लाज तक याने के संभावना है उसका कारण बहुत सारे है कारण सबसे पहले तो जैससी कोई भी काम करेगी तो बहु दूसरा यह लेटर मैं आपको दिखा रहा हूं यह देखे एक लेटर है यह लेटर जो है इसका एकजाम तीन जूलाई को हुआ था और सेंटर था साइफो टेक था यह मैं दिखाने वाला हूँ आपको यह यह देखिए यह एक सो पांच श्री साइफो टेक कॉशलया तो इस पे क्या हुआ था कि लड़कों ने कंप्लेन की थी उनका जो है सॉप्टर प्रॉपर वर्क नहीं कर रहा था और उसे संबंदिते लेटा रहे हैं देख लीजिए सेवा में जैसे सी परिच्छा नियंत्रक नामकुम राची सॉप्टर में गड़बड़ी के कारण और सर दूबजे के परिच्छा में कई परिकार की गड़बड़ी आई परिच्छे में परिच्छा को इसके बारे में भी कुछ स्थीक से नहीं बताया और यह जो लड़के जो प्रॉब्लम जो नहोंने शॉट आउट किया वह बताया पावर पॉंट फोल्डर भी नहीं खोल रहा है यह स्थी साइन फो टेक तीन जुलाई का एक्जाम का देखिए सील और मोहर के साथ यह जो है सेंटर का है मतलब वास्तविक्ता में कुछ ने कुछ गड़बड़ी थी देखिए मैं कंफर्म नहीं कह सकता लेकिन अगर लड़की यह लड़के लिगेशन लगा रहे हैं कु उसने कुछ तो बात जरूर रही होगी ठीक है तो खेर हम उसमें बात नहीं करेंगे लेकिन इसकी वज़े से भी और जब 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 लड़के मिलने गए थे तो जो बी सटी कारण होगा या जिस तरह का आगे जो इस पर हम लोग एक्शन लेंगे उसको एक नूटिस के म कि बस सीधा सीधी में आपको तौर पर बताऊं तो जैसे सी कोई भी स्टेप बहुत ही भूख भूख के लिए रही है और यह बहुत अच्छी बात है रिजल्ट थोड़ा सदे रहा है पर दुरूस्त है ताकि आप लोग बाद में लिगेशन न लगाएं और नहीं कोट के च और रिजल्ट का वेट अभी फिलाल तो नहीं करें कम से कम वेज दिन पंदऱा से प्रिजदीन तो लगे गा कंज přिए मिनिमार अ बीज दिन और भी जैसे भी अप्टेट हो आगे दें मद आपको देएंगे लेकिन फिलाल हम्यान को बता दो और और कारण कई एक है जो आपको बता दिया और जो एक सबसे बड़ा कारांत हो ये लेटर जिसमें है इसमें साफ साफ में इसमें है कि जो परिच्छा सर्वर में गलबरी हुए थी और इस चीज को एक्षै विदि एक जामनिशन्स कंट्रोलर ने ठीक है और ये दिखे उन्होंन तो इसमें जाके यह जो है ग्यापन दिया है और जैसे सिन उस पर बोला भी एक हम एक्षन लेंगे तो यह कारण भी हो सकता है रिजल्ट ट्रोने का लेकिन फिलाल आपको बता दो रिजल्ट नहीं आने वाला है आप बहुत ज्यादा वेट ना करें और रिजल्ट का जब अरिके से आएगा और अपनी समय से आएगा और तब तक आप अपनी जो है जो है जो भावनाओं को है कंट्रोल में करके रखें और जो कुछ लड़के कमेंट कर रहे हैं कि हर एक घंटा बहुत भारी पढ़ रहा है तो बारी पढ़ने ही वाला है अगर आपने अच्छा एक इफेक्ट बहुत ज़्यादा पढ़ने वाला है नॉर्मलाइजेशन में कट आफ का जो है सटीक अंदाजा लगाना बहुत ही मुश्किल है बहुत ही मुश्किल है लेकिन मैं मोटा मोटी बता दूं कि लड़कियों में जो कैंडिडेट 410 के राउंड है लड़कियों में व क्योंकि नॉर्मलाइजेशन में कुछ भी कहना मुश्किल है तो जो आज की पंचाय सच्व की रिजल्ट से अपडेट थी जो अपडेट थी मैंने आपको दे दिया और आगे जो है सीजेल का बहुत सारे लोग वेट कर रहे हैं कि सीजेल आने वाला है तो बता दो दोस्त इ सच्वाले में हम बात नहीं कर सकते हैं और जब वह फैसला हो जाएगा तो नो डाउट मैं आपको सुचित कर दूंगा कि विकेंसी का क्या हुआ कब आने वाला है लेकिन सीटे बढ़ चुकी है मैं आपको बता दूँ सचिवाले की सीटे जो है 365 के आसपास हो गई है और मैं मैं आपको अपडेट करूंगा और उस पर सरकार और कार्मिक और जैसे सीकोसिस कर रही है कि अगर उसका विज्यापा ना है सीजल का तो वह एररलेस है ऐसा नहों कि फिर वह भरतिया कोड के चकर में फस जाए ठीक है तो आज के लिए तना ही दोस्त आग कोई भी अपडेट करूंगा जय हिंद जय भारत